Hello students, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Kumar Brajesh में। आज के इस वीडियो में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर आ गया हूं डिस्कस करने आप लोगों के साथ, क्योंकि ये बहुत बच्चों के दिमाग में, यहां तक कि कई सारे पेरेंट्स ने मुझसे पूछे हैं, जो सवाल कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा भ्रमित कर देता है, थोड़ा आपको लाइक आपको कंफ्यूज कर देता है। तो आज डिस्कस करेंगे इसी के बारे में, जैसा कि आपने थंबनेल देख ही लिया होगा। तो चलिए फिर बिना देर किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो बात करने वाले हैं आज के इस वीडियो में कि, कि OPEN UNIVERSITY क्या होता है, इसकी DEGREE VALID है कि नहीं, Animation और वीएफएक्स के कोर्सेज अगर यहाँ पे प्रोवाइड किए जाते हैं तो हमें करने चाहिए कि नहीं, या फिर कोई भी COURSE यहाँ से करना चाहिए कि नहीं, इसके बलबूते पे, लाइक इसके सपोज मान लो कि हमने यहाँ से DEGREE करी तो मास्टर्स के लिए अगर हमें किसी दूसरे कॉलेज में एडमिशन लेना है तो वो हमें मिलेगा कि नहीं, तो इसी के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहले तो ये समझ लो आपकी OPEN UNIVERSITY होता क्या है। एक ऐसी यूनिवर्सिटी जो वाइडली ओपन होती है किसी भी COURSE को किसी भी तरीके से। देखो, अगर आप नॉर्मल यूनिवर्सिटी की पहले बात करें तो नॉर्मल नॉर्मल यूनिवर्सिटी में क्या होता है कि वो यूनिवर्सिटी किसी संस्था के द्वारा चलाई जाती है, ठीक है। उसमें कई सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, टाइम बाउंडिंग होता है, फीस बहुत ज़्यादा हाई होता है क्योंकि आपको इंफ्रास्ट्रक्चर वो लोग देते हैं, प्रोवाइड करते हैं, क्लासेस आपको रेगुलर होती है क्योंकि बहुत सारे टीचर को हायर किया जाता है। तो इन चीज़ों की वजह से बड़े-बड़े लैब्स होते हैं, स्टडी मटेरियल भी हाई क्वालिटी का होता है, एकदम पूरा चमचमाता हुआ, फिर ये वो बहुत सारी चीज़ें, जिसकी वजह से रेगुलर यूनिवर्सिटीज़ में आपको पैसे ज़्यादा पे करने पड़ते हैं। लेकिन हर किसी के बस की बात नहीं है कि वो रेगुलर यूनिवर्सिटी से अपनी DEGREE कंप्लीट करे। बहुत बार ऐसा होता है कि घर की मजबूरियों में आकर या फिर जो घर का फिनेंशियल कंडीशन होता है उसको फेस करने के चक्कर में बच्चों की पढ़ाई छूट जाती है, लोगों की पढ़ाई छूट जाती है। कभी-कभी किसी का पढ़ाई छूट गया और अभी वो चाहते हैं कि हम पढ़ाई को कंटिन्यू करें, लेकिन ये भी है कि वो उसको जॉब को नहीं छोड़ सकते, क्योंकि अगर वो जॉब छोड़ दिया तो उनके घर को चलाना मुश्किल हो जाता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव लिया था जहां पे आपको OPEN UNIVERSITY का कंसेप्ट लाया गया था कि ये यूनिवर्सिटी ओपन होगा, इसमें बहुत ज़्यादा प्रोफेसर्स नहीं होंगे, लाइक आपको क्लासेस वैसे नहीं होंगे जैसे रेगुलर में होता है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर भी इनको ज़रूरत नहीं पड़ा देने की। आप ऑनलाइन में चाहो तो क्लासेस ले सकते हो, आप घर से बैठ के पूरी की पूरी DEGREE को कंप्लीट कर सकते हो, और अगर आप कोई जॉब में भी हो तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है आपको टाइम की। और जब ये इतना ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं देते हैं, इसकी वजह से ये जो COURSE है ऑलमोस्ट फ्री में हो जाता है। अगर मैं आपको बात करूं कि सपोज मान लो कि मैं बात करूं आर्ट्स विथ मास कम्युनिकेशन, तो जहां आपको आर्ट्स में अगर सपोज आप मास्टर करते हो एक एग्जांपल के लिए, अगर आप किसी रेगुलर यूनिवर्सिटी से करते हो भाई साहब, तो आपको ढाई से तीन लाख रुपए लग जाएंगे। ढाई से तीन लाख रुपए तो आराम से हंस खेल के आपको देने पड़ेंगे आर्ट्स इन मास कम्युनिकेशन के। वही COURSE अगर आप OPEN UNIVERSITY लाइक IGNOU से अगर आप करते हो तो आपको वहां पे सिर्फ और सिर्फ लाइक छब्बीस या सत्ताईस हजार रुपए ही आपको पे करने पड़ेंगे। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आराम से आदमी इसको कर सकता है। एकदम बजट फ्रेंडली होता है, हर किसी के पॉकेट में फिट हो जाने वाली होती है। और कोर्सेज ऐसे ऐसे कि जो कोई भी यूनिवर्सिटी नहीं कराता हो, जो COURSE आपको कहीं नहीं मिलेगा वो कोर्सेज भी यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। कई सारे OPEN UNIVERSITY हैं जैसे YCMOU और यशवंतराव चौहान महाराष्ट्र OPEN UNIVERSITY जो कि महाराष्ट्र में है, तकरीबन 89 के आजू बाजू में इनको 1989 में शायद इस्टेब्लिश किया गया था और इसमें कई बड़े महारथियों ने इसमें सहयोग दिया है। ये यूनिवर्सिटी भी आपको हर चीज़ प्रोवाइड करती है और साथ ही साथ ये आपको Animation VFX भी प्रोवाइड करती है। अब YCMOU के अंदर जो कोर्सेज होते हैं, जो भी कोर्सेज हैं, जो, जो लोग COURSE प्रोवाइड करते हैं, बहुत सारा है, लाइक आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस, शायद पीएचडी भी है और, और भी ऐसे कई सारे कोर्सेज हैं। उसमें से एक Animation और VFX का भी है जिसका नाम है BSc in media graphics and animation. अगर आप यशवंतराव चौहान यूनिवर्सिटी से डायरेक्ट करोगे तो आपको खुद से सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी, खुद से सारी चीज़ें सीखनी पड़ेंगी, लाइक आपको घर में बैठ कर सीखना पड़ेगा, फिर बाद में जाकर आप एग्जाम दे सकते हो, तो शायद आपको पैसे कम भी लगे। लेकिन अगर आप यही चीज़, अगर सपोज आप Animation और VFX ऐसा चीज़ है कि आप ऐसे ओपन में नहीं सीख सकते, कोई, कोई तो चाहिए सिखाने के लिए, तो उनके अंदर कई सारे इंस्टीट्यूट्स, कई सारे कॉलेजेस हैं जो उनके अंदर आते हैं, यानी कि जिन्होंने उनसे एफिलिएशन ले रखा है वो कॉलेजेस कराते हैं जहाँ पे आपको प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दी जाती है। ठीक है, तो वहाँ पे जब आप प्रैक्टिकल ट्रेनिंग लोगे तो वहाँ पे आपको इंफ्रास्ट्रक्चर मिलेगा, कंप्यूटर मिलेगा, सिस्टम्स मिलेगा, सारी चीज़ें मिलेंगी, तो फीस फिर आपको उसकी अलग लगेगी। वैसे YCMOU में अगर खाली Animation और VFX जो COURSE है उसका जो COURSE फी है पर ईयर I think मैं अगर बता दूं तो तकरीबन उनतीस हज़ार के आसपास कुछ है मात्र। और अगर हम तीन साल की बात करें तो सत्तासी या नब्बे हज़ार के आसपास लगेगा, नब्बे हज़ार में आपका COURSE कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन ये आपको उन लोग कुछ Animation VFX वैसा आपको डिटेल में नहीं पढ़ाएंगे जैसा आपको सीखना चाहिए। तो वो एक प्रॉब्लम आ जाती है जहाँ पे आपको अलग से कहीं से भी सीखना पड़ता है। कई सारे स्टूडेंट्स तो ऐसे भी हैं जिन्होंने वहाँ पे एडमिशन ले रखा है और मेरे से क्लासेस करते हैं, मैं उनको पढ़ा रहा हूँ, फिर वो जाकर सिर्फ एग्जाम्स देते हैं। इवन मैं तो उन्हें थ्योरी भी पढ़ा देता हूँ, तो ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। तो अगर आप बात करते हैं सर्टिफिकेशन की, तो सर्टिफिकेशन का जो वैल्यू है वो काफ़ी अच्छा है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आप फर्दर स्टडी भी करना चाहें तो आप आराम से कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि उसकी सर्टिफिकेट वर्ल्ड वाइड वैल्यूएबल है। मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मेरे कई सारे स्टूडेंट्स ने ग्रेजुएशन कंप्लीट करा है Bsc in animation, और उसके बाद वो फॉरेन में मास्टर्स के लिए गए हुए हैं, डिफरेंट स्ट्रीम में पढ़ाई कर रहे हैं, कोई मास्टर्स इन मल्टीमीडिया कर रहा है, कोई Animation या फिर कोई मैनेजमेंट, मगर उनको मास्टर्स में एडमिशन उनको मिल गया है। और अगर आप Bsc in animation कर रहे हैं तो यहाँ पे जो आपकी Degree की जो वैल्यू की अगर हम बात करें तो सिर्फ इसीलिए है, आपको नीड होगा कि अगर आपको मास्टर्स करना है, राइट। अदरवाइज अगर आपको लगता है कि मुझे सीख के जॉब करना है तो Bsc in animation करने के बाद आपसे कोई नहीं पूछेगा कि आपने कहाँ से किया है, नहीं किया है। Just you should have a technical knowledge. Technical knowledge अच्छी होनी चाहिए, कमांड होना चाहिए सॉफ्टवेयर के ऊपर, एंड then definitely आपको जॉब मिलेगा और कोई भी सर्टिफिकेट को लेकर इश्यू नहीं होगा। देखो, यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी होता है, चाहे वो ओपन हो रेगुलर हो। अगर आप एक रेगुलर यूनिवर्सिटी में जाते भी हो और आप एडमिशन ले लेते हो, लेकिन आप कभी क्लासेस नहीं जाते, आप अच्छे से पढ़ाई नहीं कर रहे हो, चीटिंग वीटिंग करके जैसे तैसे पास हो गए, तो भाई उस Degree का क्या करोगे? फ्रिज में रखोगे या फिर दीवार पे लटकाओगे? नहीं ना। तो इस बात का आप थोड़ा ध्यान रखें। तो आपको समझ में आ गया कि OPEN UNIVERSITY से पढ़ाई करने का कोई नुकसान नहीं है, बल्कि आपको फ़ायदा ही है और आप आराम से यहाँ पे पढ़ाई कर सकते हो। कोई भी कोर्सेज करो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलिए फिर, उम्मीद है कि आपको Video अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, और अगर Video सच में अच्छा लगा है तो प्लीज़ Video को LIKE करिए, Channel को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी अगली Video आप तक जरूर पहुंचे और सबसे पहले पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत। जय हिंद, जय भारत।